Hello friends, my name is Preeti. आप देख रहे हैं exam trend YouTube channel. Friends, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 16 फरवरी के Current Affairs. आज जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उसको हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगी कि जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करें। ठीक, तो आइए शुरू करते हैं टॉपिक को। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में नया चुनाव आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है। देखिए, चुनाव आयुक्त जो पद होता है, जो निर्वाचन आयोग का पद है, उसमें कुल तीन पद होते हैं। एक तो होता है मुख्य चुनाव आयुक्त, दो, दो होते हैं उसमें चुनाव आयुक्त। ठीक है, तो जो मुख्य चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है वह नियुक्त किया गया है सुनील अरोड़ा को। कुछ लोग कंफ्यूजन में क्या कर सकते हैं, सुशील चंद्रा को मार सकते हैं, लेकिन जो हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त है वो इस समय कौन है, सुनील अरोड़ा ही है। इसके अलावा जो हमारा नया चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया वह किसे किया गया है, तो सुशील चंद्रा को नियुक्त किया गया है नया चुनाव आयुक्त। और जो तीसरे व्यक्ति है जो ऑलरेडी अपॉइंटेड थे वो थे अशोक लवासा। कौन है? अशोक लवासा है। अगर हम लोग बात कर रहे हैं निर्वाचन आयोग की, तो निर्वाचन आयोग एक प्रकार की अस्थायी संवैधानिक निकाय है। निर्वाचन आयोग क्या है? एक प्रकार का अस्थायी संवैधानिक निकाय है जिसकी स्थापना की गई थी 25 जनवरी 1950 में। और अगर आपसे आर्टिकल पूछ ले इसका कि इसका आर्टिकल कौन सा है, तो इसका आर्टिकल है 324। ठीक, निर्वाचन आयोग के बारे में किस आर्टिकल में दिया गया है? आर्टिकल 324। सुशील चंद्रा का अपॉइंटमेंट हुआ है 14 फरवरी 2019 को, जो कि 1980 बैच के आईआरएस हैं। ठीक है, और आईआईटी स्नातक भी हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, हाल ही में किस राज्य ने गुर्जरों को 5% आरक्षण देने की घोषणा किया है? गुर्जरों सहित 5 जातियों को 5% का आरक्षण देने की घोषणा किया है राजस्थान की सरकार ने। किसने किया है? राजस्थान की सरकार ने 5% आरक्षण देने की घोषणा किया है। इस समय राजस्थान के सीएम कौन है? तो राजस्थान के सीएम हैं अशोक गहलोत। इसके अलावा रा-, राजस्थान से अगर हम लोग बात करें स्टैटिक जीके के क्या क्वेश्चन बनते हैं, तो स्टैटिक जीके के दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं कि रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान और मानस टाइगर रिजर्व कहाँ पे है, तो ये दोनों कहाँ पे हैं? राजस्थान में है। ठीक, अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस देश में धान की भूसी से बायोजेट फ्यूल बनाने की योजना चल रही है? तो ऐसा योजना चल रही है भारत में, और भारत में कहाँ? तो भारत में पंजाब में। भारत के पंजाब में यह योजना चल रही है कि धान की भूसी से बायोजेट फ्यूल बनाया जाएगा। इसकी जो तकनीकी होगी या क्या कौन हमें प्रोवाइड करेगा, ठीक, तो यह प्रोवाइड किया जाएगा अमेरिका की कंपनी है हॉलवेल। कौन है? हॉलवेल एक अमेरिकी कंपनी है, यह हमें इसकी तकनीकी देगी।
और इसके लिए कुल बजट का आवंटन कितना है? तो 630 करोड़। कितना बजट है? 630 करोड़ रुपए इसका बजट है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, हाल ही में एयर इंडिया का अध्यक्ष दूसरी बार किसे नियुक्त किया गया है? तो एयर इंडिया का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है अश्विनी लोहानी को। अश्विनी लोहानी कौन थे? या रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष थे 2017 तक, ठीक। इसके बाद वर्तमान में रेलवे बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया है वीके यादव को। इनका जो पहला कार्यकाल था वो कब से कब तक था? इनका पहला कार्यकाल था 2015 से 2017 तक, और इस समय इन्हें फिर बना दिया गया है एयर इंडिया का अध्यक्ष, ठीक। तो याद रखिएगा। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं एनआरआई विवाह पंजीकरण विधेयक 2019 के अनुसार किसी एनआरआई को कितने दिन के भीतर शादी का पंजीकरण कराना अनिवार्य है। तो सबसे पहले तो आपको क्वेश्चन समझना होगा कि एनआरआई होता क्या है। नॉन रेसिडेंस इंडियन जो होते हैं उन्हें कहते हैं हम लोग एनआरआईज। और अब जब भी ये शादी करेंगे तो विद इन थर्टी डेज इन्हें क्या करना होगा, पंजीकरण कराना आवश्यक होगा, होगा। अदरवाइज जो इनका पासपोर्ट है वो रद्द कर दिया जाएगा। अब अगर हम लोग बात करें कि एनआरआई डे कब मनाया जाता है, तो 9 जनवरी को मनाया जाता है एनआरआई डे। क्यों? क्योंकि गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से 9 जनवरी 1915 को भारत वापस आए थे। इससे कुछ क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट बन सकते हैं, जैसे प्रवासी भारतीय सम्मेलन कब हुआ? तो मनाया तो जाता है प्रवासी भारतीय दिवस कब? 9 जनवरी को, लेकिन इसका सम्मेलन कब हुआ है? तो 21 से 23 जनवरी के मध्य हुआ है। कहाँ पे हुआ है? वाराणसी में हुआ है। और इसमें मुख्य अतिथि कौन थे? तो मॉरिशस के पीएम है प्रविंद जगन्नाथ, वही थे इसके मुख्य अतिथि, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा, नासा के मुताबिक मंगल ग्रह पर उनका अपॉर्चुनिटी रोवर मिशन कितने वर्ष बाद निष्क्रिय हो गया? तो यह हुआ है पंद्रह वर्ष बाद। कब हुआ है? पंद्रह वर्ष बाद हुआ है। 10 जून 2018 के बाद से इससे कोई संपर्क नहीं हो पाया है और अब इसे कहा गया कि अब यह निष्क्रिय हो चुका है। इसके अलावा आप यह भी याद रखिएगा कि जो हमारा चीन ने एक स्पेस क्राफ्ट भेजा है चैंग ई फोर, ये चांद के पिछले हिस्से पर उतारा गया है और वहां पे इसने कपास का पौधा भी उगाया और यह दोनों उपलब्धियां हासिल करने वाला चीन पहला देश है, ठीक। अगला क्वेश्चन हमारा, यूनिसेफ द्वारा जारी फैक्ट शीट चाइल्ड 2019 नामक रिपोर्ट के अनुसार भारत के किस राज्य में सबसे ज्यादा बाल विवाह प्रथा लागू है? तो भारत का राज्य है बिहार। अगर हम लोग बात करें कि लिटरेसी रेट में भी सबसे कम है कौन, तो बिहार है। और देखिए जहाँ पे जो भी वर्ग जितना ज्यादा शिक्षित होगा वहाँ हम किसी भी सेक्टर की बात करें वो नंबर वन पे रहेगा। और अगर हम लोग वर्स्ट सेक्टर की बात करें, अगर वहाँ शिक्षा नहीं है तो आप एक चीज नोटिस करिएगा कि वहाँ का जो एजुकेशन सिस्टम होगा वो वर्स्ट होगा, ठीक। तो इस वजह से कहा जा सकता है कि बिहार में इस प्रकार की कुरीतियाँ अभी भी हैं। उसके बाद है हमारा बंगाल एंड थर्ड पे हमारा राजस्थान है, ठीक। अकेले इन तीन जगहों पर करीब 40% बाल विवाह होते हैं।
ठीक, इसके अलावा पश्चिम बंगाल को अभी हम लोगों ने पढ़ा है कि जो मानव तस्करी है इसके मामले में पश्चिम बंगाल नंबर वन पे है। ठीक, करीब आठ हजार प्लस मानव तस्करी यहाँ पे होता है। अब यूनिसेफ की बात करें तो आपको पता है कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जो बच्चे घायल हुए थे, जो बच्चे अनाथ हुए थे, उनकी देखरेख करने के लिए यूनिसेफ की स्थापना की गई थी। यूनिसेफ का एक और क्वेश्चन बनता है कि यूनिसेफ की सबसे कम उम्र की ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? तो बॉबी ब्राउन को बनाया गया है यूनिसेफ की सबसे कम उम्र की ब्रांड एम्बेसडर। ठीक, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं रिजर्व बैंक ने कितने बैंकों पर जुर्माना लगाया है? तो हाल ही में रिजर्व बैंक ने सात बैंकों पर जुर्माना लगाया है। ठीक, इसमें केवाईसी ना फाइल किए जाने की वजह से बैंकों पर यह जुर्माना लगाया गया है। तो देखते हैं कौन-कौन से बैंक है। पहला हमारा इलाहाबाद बैंक, दूसरा हमारा बैंक ऑफ महाराष्ट्र, तीसरा हमारा इंडियन ओवरसीज बैंक, फोर्थ हमारा आंध्र बैंक एंड उसके बाद हमारा एच डी एफ सी, फिर आई डी बी आई और फिर हमारा कोटक महिंद्रा। इन सात बैंकों पर रिजर्व बैंक ने जुर्माना लगाया है। अगर हम लोग आरबीआई की बात करें तो आरबीआई की स्थापना कब हुई है? आरबीआई की स्थापना हुई है एक अप्रैल 1935। कब हुई है? एक अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई है। और जबकि इसका राष्ट्रीयकरण कब हुआ? तो उन्नीस सौ उनचास में जाकर के आरबीआई का राष्ट्रीयकरण हुआ है। इस समय आरबीआई के वर्तमान गवर्नर कौन है? तो आरबीआई के वर्तमान में जो गवर्नर हैं ये 25वें नंबर के हैं और इनका नाम है शक्तिकांत दास। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। सूचना और प्रसारण मंत्रालय की पहली बैठक का आयोजन हुआ। इस बैठक का आयोजन हुआ है नई दिल्ली में। ठीक है, जिसमें किया क्या जाएगा कि संचार प्रतिमानों पर चर्चा की जाएगी। सूचना और प्रसारण मंत्रालय की यह पहली बैठक थी। इसके अलावा मैंने कल के वीडियो में आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि जो मानवाधिकार से संबंधित एक चैनल शुरू किया गया है तो यह कहाँ पे शुरू किया गया है? तो इसका हमारा आंसर होगा लंदन में शुरू किया गया है यह चैनल। और अब हम लोग करेंगे जो हमारे कल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे उनका रिवीजन। तो आइए शुरू करते हैं, देखते हैं कौन-कौन से हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। कल का हमारा पहला क्वेश्चन था, किस दिन विश्व रेडियो दिवस के रूप में मनाया गया? तो विश्व रेडियो दिवस के रूप में मनाया गया है तेरह फरवरी को। ठीक है, कब मनाया गया है? तेरह फरवरी को। अगला था हमारा कि अंतरराष्ट्रीय बांध सुरक्षा सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? भुवनेश्वर में आयोजित किया गया था अंतरराष्ट्रीय बांध सुरक्षा सम्मेलन। फिर था हमारा कि राष्ट्रीय खेल 2020 का शुभंकर किसे नियुक्त किया गया? तो यह है धूमिल तेदुआ। किसे चूज किया गया है? धूमिल तेदुआ। ई औषधि पोर्टल किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया? आयुष मंत्रालय के द्वारा। अगला था हमारा कि तीसरा भारत जर्मन पर्यावरण सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ? नई दिल्ली में हुआ है भारत जर्मन पर्यावरण का आयोजन। ठीक है, एंड नेक्स्ट था हमारा कि ट्रांस फैटी एसिड पर जागरूक अभियान किसके सरकार द्वारा चलाया गया? केरल के द्वारा ट्रांस फैटी एसिड से लोगों को जागरूक करने के लिए अभियान चलाया गया है केरल। और केरल में एक उत्सव मनाया जाता है मकर विलक्कू, और जो सबरीमाला मंदिर का मामला चल रहा है वह भी कहाँ पे है? केरल में है। सबसे ज्यादा हाई लिटरेसी रेट कहाँ पे है? केरल में। ठीक, नेक्स्ट था हमारा कि सुवर्ण रेखा बंदरगाह की आधारशिला किस राज्य में रखा गया है? उड़ीसा में रखा गया है। ठीक, एंड हमारा लास्ट क्वेश्चन था कि कोबरा गोल्ड 2019 सैन्य अभ्यास कहाँ आरंभ किया गया? थाईलैंड में हो रहा है यह सैन्य अभ्यास। ठीक, तो ये थे हमारे कल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। इसके अलावा अगर आपके वीडियो पे ऐड आते हैं तो ऐड को स्किप मत किया करिए, ऐड को पूरा देखा करिए। Thank you friends, thank you so much.